नमस्कार शिक्षार्थियों, मुक्त बेसिक शिक्षा प्रौढ़ स्तर क हिंदी विषय के इस कार्यक्रम में मैं आप सभी शिक्षार्थियों का स्वागत करता हूं। पेड़ पौधे हमारे जीवन के लिए ज़रूरी हैं। इनके बिना हमारा जीवन खतरे में पड़ सकता है। पेड़ों से हमें हवा, फल, छांव, लकड़ियाँ, ये सभी चीज़ें प्राप्त होती हैं। बिना इजाज़त के हरे पेड़ काटना कानूनन अपराध है। ऐसा करने पर सजा हो सकती है। इसी पर्यावरण के संदर्भ में हम अपना दूसरा अध्याय, जिसका शीर्षक है Khejhedi Gaun Ka Shaheed Mela, पाठ दो, कहानी के माध्यम से अध्ययन को प्रारंभ करते हैं। इस पाठ को पढ़कर आप पर्यावरण की रक्षा के लिए पेड़ लगाना आवश्यक है, इसके विषय में जानेंगे। नए पेड़ों की देखभाल करना जानेंगे। अमृता ने पेड़ों की रक्षा के लिए अपने जीवन का बलिदान कर दिया तथा ए, ऐ, ओ और औ की पहचान करना और इनके प्रयोग में अंतर को समझ पाएंगे। आइए पाठ को प्रारंभ करते हैं। अभय सिंह जोधपुर का राजा था। गिरधर भंडारी उसका दीवान था। वह रौब दाब वाला, बड़ा गुस्सैल और जिद्दी स्वभाव का था। एक बार उसे इमारती लकड़ी की जरूरत पड़ी। उसने खेजड़ली गांव में पेड़ काटने का हुक्म दे दिया। गांव वालों ने जब यह सुना तो वे गुस्से से भर गए। वे हरे पेड़ न खुद काटते थे और न दूसरों को काटने देते थे। पेड़ों से वह गांव खुशहाल था। खूब बारिश होती थी, इमारती लकड़ी मिलती थी, पशुओं को छाया मिलती थी। उन्होंने दीवान के मजदूरों को लौटा दिया। दीवान को इस बात की जानकारी मिली, उसने अपने सैनिक भेज दिए। कुल्हाड़ियां चलने लगी। खेजड़ली की एक औरत अमृता आगे आई। वह एक पेड़ से लिपट गई, पर कुल्हाड़ियां रुकी नहीं और उन कुल्हाड़ियों के प्रहार में अमृता कट गई। फिर तो कटने वालों का तांता ही लग गया। तीन सौ तिरसठ लोग कट गए। कटने वालों में मर्द और औरतें दोनों शामिल थे। अंत में मजदूरों ने कुल्हाड़ियां फेंक दी, ऐलान कर दिया, हम भी इंसान हैं।
बेकसूरों को कहाँ तक मारें। अमृता अमर हो गई, उसकी याद में वहाँ अब हर साल मेला लगता है। उसे खेजड़ली का शहीद मेला कहते हैं। दूर दूर से लोग मेले में आते हैं, रंग बिरंगी ओढ़नी ओढ़कर औरतें आती हैं, अमृता के गीत गाती हैं। वहाँ आज भी उस दिन पेड़ लगाए जाते हैं, लोग इसे शगुन मानते हैं। आज खेजड़ली गांव के चारों ओर हरियाली है। इसीलिए तो कहा गया है, पेड़ों से आती खुशहाली, हर हालत में हो रखवाली, पेड़ों को मानो संतान, एक वृक्ष दस पुत्र समान। आइए अब हम मात्राओं के विषय में जानते हैं। ए और ऐ स्वरों की पहचान और इनके प्रयोग में अंतर को देखते हैं। इस पाठ में एक, गए, दिए जैसे शब्द आए हैं जिनमें ए आया है। इसी तरह ऐसा, ऐलान जैसे शब्द भी आए हैं जिनमें ऐ आया है। ए और ऐ से बने कुछ शब्दों के उदाहरण देखते हैं और इन शब्दों को बोलकर ए और ऐ के अंतर को समझिए। ए से बने हुए शब्द एकता, एड़ी, एकड़, नए। ऐ अक्षर से बने हुए शब्द ऐसी, ऐनक, ऐलान, ऐरावत। ओ और औ स्वरों की पहचान और इनके प्रयोग में अंतर को समझते हैं। इस पाठ में और, ओढ़नी जैसे शब्द आए हैं जिनमें ओ का प्रयोग हुआ है। इसी तरह पाठ में औरत, और जैसे शब्द भी आए हैं जिनमें औ का प्रयोग हुआ है। ओ और औ दोनों को बोलकर देखिए, इनकी आवाज़ के, इनके उच्चारण के अंतर को समझिए। औ स्वर शब्द के बीच में कभी नहीं आता, केवल और केवल वह शुरू में ही आता है। ओ और औ से बने कुछ अन्य शब्दों के उदाहरण देखते हैं। ओ वर्ण से बने हुए शब्दों को देखते हैं। ओस, ओला, ओखली, ओसारा। औ वर्ण से बने हुए शब्दों को देखते हैं। औजार, औलाद, औसत, औकात। प्रिय शिक्षार्थियों, आइए अब अध्याय में ए ऐ, ओ, औ की मात्राओं से बने कुछ शब्दों की पहचान करते हैं, लेकिन उससे पहले हम मात्राओं के चिन्हों को जान लें और उनको समझ लेते हैं। आप देख रहे हैं उसे के ऊपर जो मात्रा दी गई है वह ए की मात्रा है, गुस्सैल के ऊपर जो मात्रा दी गई है वह ऐ की मात्रा है। ए की मात्रा से निर्मित शब्दों को देखते हैं, उसे, पेड़, हरे, कटने। ऐ की मात्रा से निर्मित शब्दों को देखते हैं, गुस्सैल, है, जैसे, सैनिक। ओ और औ की मात्राओं से निर्मित शब्दों को देखते हैं। सर्वप्रथम हम ओ से निर्मित शब्दों को देखते हैं, जोधपुर, पशुओं, लोग, और। औ की मात्रा से निर्मित शब्द औरत, रौब, लौटा, सौ। प्रिय शिक्षार्थियों, आज हमने पढ़ा Khejhedi Gaun Ka Shaheed Mela नामक कहानी, उसमें वर्णित भावों को और साथ ही साथ ए, ऐ मात्राओं और ओ, औ मात्राओं में अंतर को। आइए कार्यक्रम को समाप्त करते हैं इसी उम्मीद के साथ कि आपने इस अध्याय को सुगमतापूर्वक समझा होगा। धन्यवाद।